Hello friends, good morning, welcome to AD Star Classes. आज है 28 अगस्त 2020 और 28 अगस्त 2020 से जितने भी Current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही मैं आपको हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा, तो आप हमारा वीडियो पूरा और एंड तक ध्यान देखिए। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, आप उस क्वेश्चन का जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। साथ ही क्वेश्चन से जुड़ी जितनी भी जानकारी आपके पास अवेलेबल हो आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखा कीजिए ताकि आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन हो सके। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कीजिए। आपके पास जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं आप उस ग्रुप में हमारे वीडियो को शेयर कीजिए और साथ ही हमारे चैनल AD Star Classes को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सेशन। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने युवाओं के लिए लिबर्टी सेविंग्स अकाउंट सेवा की शुरुआत की है? लिबर्टी सेविंग्स अकाउंट इस सेवा की शुरुआत की है एक्सिस बैंक ने, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक ने युवाओं और डिजिटल इच्छुक भारतीयों की बदलती जीवन शैली की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए लिबर्टी सेविंग्स अकाउंट सेवा शुरू किया है। ये प्रतिवर्ष बीस हज़ार रुपये के अस्पताल नगद बीमा कवर को प्रदान करता है, जो कोविड नाइन्टीन के तहत किए गए अस्पताल के खर्चों को कवर करेगा। अब एक्सिस बैंक की बात है तो इसकी स्थापना 1993 में की गई थी। आपको याद रखना है जब इसकी स्थापना की गई थी तो गुजरात के अहमदाबाद में की गई थी, लेकिन बाद में वर्तमान समय में अब इसका जो हेडक्वार्टर है वो महाराष्ट्र के मुंबई में स्थानांतरित कर दिया गया है। इसके वर्तमान समय के एमडी और सीईओ हैं अमिताभ चौधरी और इसकी टैगलाइन है बढ़ती का नाम जिंदगी। अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस महाद्वीप को, यहाँ पे ये टर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किसी देश की बात नहीं हो रही है, किस एक पूरे महाद्वीप की बात हो रही है, तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस महाद्वीप को जंगली पोलियो से मुक्त होने की घोषणा की है? अभी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने पूरे अफ्रीका कंटिनेंट को जंगली पोलियो से मुक्त होने की घोषणा की, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है, अफ्रीका। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ द्वारा स्थापित स्वतंत्र संस्था अफ्रीका रीजनल सर्टिफिकेट आयोग यानी ए आर सी सी ने अफ्रीकी महाद्वीप के जंगली पोलियो वायरस से मुक्त होने का ऐलान किया है। अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य निकायों, राष्ट्रीय और स्थानीय सरकारों, साथ में सामुदायिक जो स्वयंसेवक हैं वो और अन्य लोगों के दशकों के प्रयासों के बाद इस सार्वजनिक स्वास्थ्य से संबंधित ऐतिहासिक उपलब्धि को हासिल किया गया है। पिछले रिकॉर्ड के अनुसार वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में पोलियो से अफ्रीका के लगभग पचहत्तर हज़ार बच्चों को लकवा मार गया था। पोलियो का आखिरी मामला चार साल पहले उत्तरी नाइजीरिया में दर्ज किया गया था, यानी चार साल से अभी तक पूरे अफ्रीका कंटिनेंट में कोई भी पोलियो का केस दर्ज नहीं किया गया है।
अब बात है डब्ल्यू एच ओ की, तो इसकी स्थापना सेवन्थ अप्रैल 1948 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है और इसके वर्तमान समय के महानिदेशक हैं टेड्रोस एडानोम गिबेरियस। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी एक्सपोर्ट प्रीपेडेंस इंडेक्स यानी निर्यात तैयारी सूचकांक 2020 में कौन शीर्ष पर रहा? तो अभी हाल ही में नीति आयोग ने एक्सपोर्ट प्रीपेडेंस इंडेक्स जारी किया और इसमें गुजरात टॉप पर रहा, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, गुजरात। नीति आयोग ने प्रतिस्पर्धात्मक संस्थान यानी इंस्टीट्यूट ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस की साझेदारी में निर्यात तैयारी सूचकांक 2020 पर रिपोर्ट जारी की है। गुजरात टॉप पर रहा। महाराष्ट्र और तमिलनाडु निर्यात तैयारी सूचकांक 2020 में शीर्ष तीन स्थान पर हैं, यानी महाराष्ट्र सेकंड नंबर पर है और तमिलनाडु ये तीसरे पायदान पर है। इस रिपोर्ट में भारतीय राज्यों की निर्यात तैयारी और प्रदर्शन का मूल्यांकन किया गया है। इसका उद्देश्य चुनौतियों और अवसरों की पहचान करना, सरकारी नीतियों की प्रभाव उत्पादकता को बढ़ाना और एक सुविधाजनक नियामकीय संरचना को प्रोत्साहित करना है। अब नीति आयोग की बात है तो नीति आयोग सबसे पहले इसका फुल फॉर्म जानते हैं। इसका फुल फॉर्म है national institution for transforming India. इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग की जगह पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई थी। इसके हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके वर्तमान समय के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ हैं अमिताभ कांत, जबकि नीति आयोग के अध्यक्ष जो होते हैं वो उस समय के प्रधानमंत्री होते हैं। तो वर्तमान समय के हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी और ये नीति आयोग के वर्तमान समय के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राजीव श्रीवास्तव ने इस्तीफा दिया है, वो किस सार्वजनिक कंपनी के एमडी और सीईओ थे? सार्वजनिक कंपनी का मतलब होता है गवर्नमेंटेड कंपनी, जबकि जो प्राइवेट कंपनियां होती हैं उन्हें निजी कंपनी के नाम से जाना जाता है। तो राजीव श्रीवास्तव ये अब तक आई ई एक्स के एमडी और सीईओ थे और इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है, आई ई एक्स। भारतीय ऊर्जा विनिमय के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी राजीव श्रीवास्तव ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। भारतीय ऊर्जा विनिमय बोर्ड यानी आई ई एक्स के निदेशक मंडल ने उनका इस्तीफा स्वीकार कर लिया। आई ई एक्स के बोर्ड के चेयरमैन हैं जो कि गैर कार्यकारी हैं, उनका नाम है अध्यक्ष सत्यनारायण गोपाल। अब ये कंपनी के अंतरिम एमडी और सीईओ का अतिरिक्त प्रभार इन्हें सौंपा गया है। अब बात है आई ई एक्स की, तो भारतीय ऊर्जा विनिमय की स्थापना 27 जून 2008 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके अब वर्तमान समय के अंतरिम एमडी और सीईओ तो यही हैं सत्यनारायण गोयल। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने structured finance and partial guarantee programme के रूप में डेडिकेटेड कर्ज और ऋण गारंटी उत्पाद लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में नाबार्ड ने structured finance and partial guarantee programme के रूप में एक डेडिकेटेड कर्ज और ऋण गारंटी उत्पाद लॉन्च किया है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, NABARD. National Bank for Agriculture and Rural Development ने बैंकिंग और गैर बैंकिंग वित्त कंपनियों यानी एनबीएफसी माइक्रो बिजनेस यानी एमएफआई के लिए structured finance and partial guarantee programme के रूप में डेडिकेटेड कर्ज और ऋण गारंटी उत्पाद को लॉन्च किया है। ये लॉन्च किया गया उत्पाद महामारी की मार झेल रहे ग्रामीण क्षेत्रों के दूर दराज इलाकों तक ऋण के प्रवाह को गति प्रदान करेगा। इस कार्यक्रम के तहत 28 राज्यों और 650 जिलों के 1 मिलियन से अधिक घरों को कवर करने का लक्ष्य भी रखा गया है। अब बात है नाबार्ड की, तो नाबार्ड की स्थापना 1982 में की गई थी, आपको याद रखना है 1982 में। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके वर्तमान समय के अध्यक्ष हैं गोविंद राजुलू चिंटाला। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है कि नाबार्ड जो है ये आरबीआई के अंडर में काम करने वाला एक निकाय है और इसका जो फुल फॉर्म है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका फुल फॉर्म है National Bank for Agriculture and Rural Development, यानी विकास के लिए ये ग्रामीण क्षेत्रों को लोन प्रदान करता है नाबार्ड बैंक। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे एसबीआई म्यूचुअल फंड का नया एमडी यानी मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नियुक्त किया गया? तो अभी हाल ही में विनय टोंस को एसबीआई म्यूचुअल फंड का नया एमडी और सीईओ अपॉइंट किया गया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, विनय टोंस। विनय टोंस को एसबीआई म्यूचुअल फंड के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। वो अश्विनी भाटिया का स्थान लेंगे। अश्विनी भाटिया जिन्हें हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक के प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब एसबीआई म्यूचुअल फंड की बात है तो इसकी स्थापना जून उन्नीस सौ सत्तासी की गई थी। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एसबीआई जो बैंक है उसकी स्थापना 1955 में की गई है, लेकिन जो एसबीआई म्यूचुअल फंड है इसकी स्थापना जून 1987 में की गई है और इसका हेडक्वार्टर महाराष्ट्र के मुंबई में है। और अब इसके प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी तो यही अपॉइंट हो गए हैं विनय टोंस। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बने हैं? तो अभी हाल ही में जेम्स एंडरसन जो कि इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं, ये टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बने, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, जेम्स एंडरसन। इसमें भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये तेज गेंदबाज तेज गेंदबाज यानी फास्ट बॉलर हैं। इनसे पहले शेन वार्न, मुथैया मुरलीधरन और अनिल कुंबले ने 600 विकेट ऑलरेडी टेस्ट में ले लिए, ये लोग ले चुके हैं, लेकिन ये तीनों स्पिनर हैं जबकि जेम्स एंडरसन ये एक फास्ट बॉलर हैं।
इंग्लैंड के जेम्स एंडरसन टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बने हैं। उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ खेले गए एक मैच में अजहर अली को आउट करने के बाद ये उपलब्धि हासिल की। वो अब तीन स्पिनरों मुथैया मुरलीधरन, शेन वार्न और अनिल कुंबले के बाद 600 टेस्ट विकेट लेने वाले चौथे गेंदबाज बन गए हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने C S C e governance services India limited के साथ साझेदारी की है? तो अभी हाल ही में आईटी मंत्रालय ने C S C e governance service India limited के साथ एक साझेदारी की, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, आईटी मंत्रालय। इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय, इसके नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन, इसका एक डिपार्ट है जिसका नाम है नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन ने C S C e governance services India limited के साथ साझेदारी की। इसका उद्देश्य तीन दशमलव सात पाँच लाख सी एस सी के नेटवर्क के माध्यम से नागरिकों को उमंग सेवाओं के वितरण को सक्षम बनाना है। सी एस सी संचालक ग्राम स्तरीय उद्यमी नागरिकों को उमंग ऐप की मदद से 140 विभागों की ई गवर्नेंस सेवाओं का उपयोग करने की सुविधा प्रदान करेगा। अब आईटी मंत्रालय की बात है तो वर्तमान समय के हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद और ये वर्तमान समय के केंद्रीय कानून और न्याय मंत्री भी हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में लिखी गई पुस्तक क्रिकेट ड्रोना का विमोचन सितंबर में किया जाएगा, इसके लेखक कौन है? तो क्रिकेट ड्रोना इसके लेखक हैं जतिन परांजपे और आनंद बसु, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, उपर्युक्त दोनों। प्रसिद्ध कोच वासुदेव जगन्नाथन परांजपे अथवा वासु परांजपे पर लिखी गई पुस्तक क्रिकेट ड्रोना का 2 सितंबर 2020 को विमोचन किया जाएगा। ये पुस्तक वासुदेव जगन्नाथ परांजपे के बेटे और वर्तमान राष्ट्रीय चयनकर्ता जतिन परांजपे के साथ मिलकर क्रिकेट के पत्रकार हैं आनंद बसु, इन दोनों के द्वारा संयुक्त रूप से लिखी गई है और इसे पेंगुइन द्वारा पब्लिश किया गया है। इस पुस्तक में गावस्कर, तेंदुलकर, राहुल द्रविड़ और रोहित शर्मा जैसे भारत के महान क्रिकेटरों के कैरियर को आगे बढ़ाने में परांजपे के प्रभाव के बारे में बताया गया है, यानी उनका क्या कंट्रीब्यूशन है इन लोगों की लाइफ में, उसके बारे में इस बुक में लिखा गया। अगला क्वेश्चन है, एपीडा ने कृषि और संबद्ध क्षेत्रों के हित में गतिविधियों के तालमेल को बनाने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो एपीडा ने अभी हाल ही में एएफसी इंडिया लिमिटेड और एनसीयूआई दिल्ली, इन दोनों के साथ कृषि और संबद्ध क्षेत्रों के हित में गतिविधियों के तालमेल को बनाने के लिए साझेदारी की, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, उपर्युक्त दोनों। हाल ही में कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण यानी एपीडा ने कृषि और संबद्ध क्षेत्रों के हित में गतिविधियों के तालमेल को बनाने के लिए एएफसी इंडिया लिमिटेड और भारतीय राष्ट्रीय सहकारी संघ यानी एनसीयूआई दिल्ली के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। इसका उद्देश्य हितधारकों के लिए बेहतर मूल्य प्रदान करने के लिए कृषि और संबद्ध क्षेत्रों के हित में गतिविधियों में समन्वय बनाने के लिए पारस्परिक रूप से काम करके उनकी विशेषता का उपयोग करना है। अब बात है एपिडा की, तो एपिडा यानी कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण, इसके अध्यक्ष हैं दिवाकर नाथ मिश्रा, जबकि A F C India limited के वर्तमान समय के एम डी यानी प्रबंध निदेशक हैं बी गणेशन। आगे बढ़ते हैं। लास्ट में मैंने आपसे क्वेश्चन किया था, हाल ही में किसने डिजिटल सेवाओं के लिए सुपर ऐप नामक एक ऐप लॉन्च किया? क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही था, टाटा ग्रुप, और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसका सही आंसर दिया। एक बार मैं आपसे फिर कहूँगा, आपको क्वेश्चन के बारे में जितनी भी जानकारी पता आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, जिससे आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन हो सके। आज का हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का उद्घाटन किया गया है? क्वेश्चन के चार ऑप्शन हैं, असम, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड और मणिपुर। एक बार मैं आपसे फिर कहूँगा, आपको क्वेश्चन के बारे में जितनी भी जानकारी पता है आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, जिससे आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन हो सके। तो आज के लिए इतना। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद।